इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास एंड्रॉयड TV है तो आप अपने रिमोट के ब्लूटूथ को अपनी टीवी के ब्लूटूथ से कैसे पेयर कर सकते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, इसका फ़ायदा क्या है। देखिए, अगर आप बिना ब्लूटूथ पेयर किए रिमोट यूज़ करते हैं तो आपको टीवी की तरफ रिमोट को ऐसा उसका मुंह रखना होगा, फिर ही आप उसमें कुछ भी चेंजेस इस तरीके से वॉल्यूम या चैनल चेंज करना है अपने काम कर पाएंगे। बट अगर आप इस तरफ मुंह घुमा लेते हैं, कहीं दूर चले जाते हैं रिमोट से, अब करते हैं, देखिए कुछ नहीं हो रहा है, चेंज नहीं हो रहा है, हम चेंज कर रहे हैं, कुछ भी नहीं हो रहा है। बट ब्लूटूथ जैसे ही कनेक्ट कर लेंगे, आप रिमोट चाहे पूरे बंद कर ले, छुपा लें और बटन दबाएंगे तो आपका काम होने लग जाएगा। तो कैसे करें, चलिए बताता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पर टीवी की सेटिंग्स में आ जाएं, ठीक है। इसके बाद नीचे की तरफ रिमोट एंड एसेसरीज आपको नजर आएगा, इसे क्लिक करके ओपन कर लें। यहाँ पर ये स्कैन होने लग जाएगा। देखिए, हर एंड्रॉयड TV में थोड़ा-थोड़ा डिफरेंट होता है। ये वन प्लस की टीवी है तो आपको पेयरिंग मोड ऑन करने के लिए यहाँ पर लिखा हुआ है होम प्लस लेफ्ट बटन एक साथ दबाएं तो ही पेयरिंग मोड होगा। तो हमें भी वही करना है। ये रहा होम बटन, ठीक है, होम बटन, और ये रहा लेफ्ट बटन। इसे प्रेस करके रखना है, प्रेस करके रखे रहते हैं पाँच से दस सेकंड तक। तो देखिए, जैसे ही हमने इसे प्रेस करके रखा तो हमारा रिमोट यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब इस पे ओके करें, पेयरिंग का ऑप्शन यहाँ पर आ गया और यहाँ पर कनेक्टिंग लिखकर आ गया और ये पैड हो गया है, ठीक है। अब यहाँ से बाहर निकल जाएं, वापस रिमोट एंड एसेसरीज में आए तो यहाँ पर आप देखेंगे ब्लूटूथ कनेक्ट है। अब ऐसे तो मैं कुछ भी हटा सकता हूँ, लेकिन अब मैं इस तरीके से भी इस तरीके से भी अपने रिमोट को कंट्रोल कर सकता हूँ। आप देख सकते हैं अब यहाँ पर कोई इंफ्रारेड लाइट नहीं जल रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले लाइट जल रही थी, अब लाइट नहीं जल रही है। बिना किसी चीज़ के मैं रिमोट अपने टीवी को कंट्रोल कर पा रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।